गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब लोग? हम लोग बिल्कुल ठीक हैं। तो आज breakfast में मैंने सोचा था broccoli कबाब बना लेती हूँ। broccoli भी बहुत दिनों से रखी थी, कोई भी ग्रीन वेजिटेबल बहुत दिनों तक नहीं चलती है। सो मैंने सोचा इसका यूटिलाइजेशन करके broccoli कबाब बनाए जाए। broccoli को आप चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं और मिक्सर में भी हल्का सा ग्राइंड दे सकते हैं। फिर उसमें पनीर वगैरह सब मिलाइए, हल्का सा बेसन मिलाइए, सारे मसाले मिलाइए, धनिया मिलाइए फ्लेवर के लिए, और उसको शैलो फ्राई कर दीजिए। सो बहुत टेस्टी भी लगता है, बहुत हेल्दी भी हो जाता है। सो हम लोगों ने आज ये इंजॉय किया अपने broccoli कबाब। फिर आफ्टरनून में मैंने कहा चलो वाटरमेलन काट लेते हैं। वाटरमेलन आया भी रखा था, इतनी बड़ी फैमिली तो है नहीं हमारी कि वाटरमेलन एक बार में यूज़ हो जाए, तो धीरे धीरे करके एक दो दिन में ख़त्म करना पड़ता है। सो वाटरमेलन खाने के बाद मेरा बेटा बोला चलो कुछ खेलते हैं, बोर हो रहा है। मैंने कहा नहीं आज तो मार्केट जाना है, थोड़ा जल्दी जल्दी काम करना है। कहता दस मिनट खेल लो मेरे साथ, फिर आप लंच बना लेना, फिर मार्केट चलेंगे। मैंने कहा ठीक है भाई, चलो खेल लेते हैं आपके साथ। तो हमने ऊनो कार्ड्स निकाले और वो मुझे रूल समझाने लगा, फिर हम लोग खेलने लगे। थोड़ी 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 चीटिंग तो कर ही लेता है, पर उसको चीटिंग करते हुए देख बहुत मज़ा आता है। <laughs> एंजॉय करती हूँ मैं। अब मुझे रूल समझाता है क्यूटली और मैं उसके रूल्स फॉलो करती हूँ, ऐसे बिहेव करती हूँ जैसे मुझे कुछ पता ही नहीं है। बहुत अच्छा लगता है। सो ये आजकल छुट्टियाँ हैं तो इसलिए हम लोग टाइम स्पेंड कर पा रहे हैं, नहीं तो भाई school off, school homework, classes, इसी सब में पूरा दिन निकल जाता है, पता भी नहीं चलता है। आज हम लोग कुछ शॉपिंग करने बाहर जाने वाले हैं, तो मेरा बेटा बोला कि मैं तो लंच करके ही जाऊंगा क्योंकि मार्केट से आते आते बहुत लेट हो जाता है, फिर I feel hungry. तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल लंच करके चलेंगे, और मार्केट थोड़ा सा दूर है ना तो टाइम लगता है पहुंचने में भी, और हम लोग को आज कवर भी दो मार्केट करने थे। सो उसने बोला मुझे कि ऊनो कार्ड्स खेलने के बाद आप लंच बनाओ, सो हम लोग निकलते हैं। फिर यहाँ पे मार्केट जो है ना साढ़े पाँच बजे बंद हो जाता है, और जिस मॉल में हम जाने वाले हैं आज वो तो दोनों ही साढ़े पाँच बजे बंद हो जाते हैं। तो साढ़े पाँच बजे से पहले आपको सारा काम कंप्लीट करना होता है, और लंच करते करते दो ढाई तो बज ही जाता है। तो वो इसीलिए मुझे बार बार बोल रहा था कि जल्दी से खेलने के बाद आप लंच बनाना और हम लोग निकलेंगे। तो हम लोग आज जाएंगे बस से, मस्ती करते हुए मार्केट पहुंचेंगे। और हमने अपने लंच की भी तैयारी स्टार्ट कर दी है। लंच में है आज आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी, मुझे बहुत पसंद है। सो मेरा बेटा बोला मम्मा मुझे आपकी हेल्प करनी है, मैं आटा गूंदता हूँ।
Your secret technique.
मैंने कहा ठीक है भाई बिल्कुल हेल्प कर दो, तुम्हारी छुट्टियाँ चल रही हैं, कुछ तो काम करो
हम्म।
आपको ज़ीरो काम करना पड़ेगा अब।
ना, बॉयज़ को भी सारा काम आना चाहिए। तो मैंने कहा हाँ चलो आटा गूंद।
हम्म, मेरा इतना स्मार्ट बेबी जो है मेरे पास है ना।
तो सर हमारे लगे थे आटा गूंदने में।
अभी बिल्कुल बिगिनर है मेरा बेटा, आटे से खेलना होता है
चलो हैंड वॉश कर लो। बस बस बस।
No wait.
बस।
एक जगह मैं इसको रख दूं मैं
देखिए बिल्कुल गंदगी नहीं हुई है।
हम्म।
और बोल भी रहा था मुझसे, मम्मा आज तो आपका काम मैंने हल्का कर दिया, हाँ आज तो आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा।
इसको मुश कर दूं। Okay, then now you
मैंने कहा हाँ I am lucky champ, मुझे तो कुछ नहीं करना पड़ेगा भाई अब।
Very good, very good. Wash your hands.
now you won't have to do barely anything.
बहुत अच्छा हुआ।
Hmm. I know.
तो उसके बाद देखिए मुझे क्या-क्या करना पड़ा।
I'm a lucky champ.
<laughs> सब जगह आटा ही आटा, सिंक पूरा भरा हुआ आटे से। अब इसकी सफाई, स्लैब बिल्कुल आटे से भरा हुआ। ये भी एक मोमेंट्स है, एंजॉय करिए।